हाई गाईस दिस विजय सोनी और आप देख रहें सोनी कंप्यूटर टेक्नोलाजी टेक्नोलाजी विजय के साथ गाईस आज हम MS Access में सिंपल रिपोर्ट कैसे बनाते हैं वो जानेंगे तो चलिए गाईस वीडियो में हम आगे बनते हैं आज हम MS Access में रिपोर्ट कैसे जप्रेट करते हैं या भी रिपोर्ट को कैसे बनाते हैं वो जानेंगे कल तक हमने फॉर्म बनाना सीखा था तो चलिए आपको इस प्रकार से टेबर कुष्ट रखना है इसके बाद आप Create Option बर जाएंगे और क्लिप करेंगे क्लिप कर लेने के बार में आप हमारा रिपोर्ट विजाड यहां पर दिखाई परता है यह हमारा टेबल है आपको Create में रिपोर्ट विजाड पर क्लिप करना होगा क्लिक कर लेने के बार में आपको MS Access इस प्रकार से एक टेवल रिपोर्ट जन्रेट करके दे देता है यहाँ पे आपको टेवल को और अच्छे से बनाने के लिए यहाँ पे आपको कुछ करेक्शन करने पड़ेंगे आप इस प्रकार से इसे पतला कर लिजिए यहाँ पे Access अपने हिसाप से दे देता है बागी हमें बाद में इसे मेनेज करना पड़ता है आप देख पा रहे हैं इस प्रकार से आपको इसे सेट करना होगा बारी बारी से आप एक एक करके सब को करते जाएंगे यहाँ पर से इसको साइट कर लिजिए यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं Access जो है कितने Space छोड़ छोड़ के दिया हुआ है आपको यहीं पर सेट करना है यह देखिए इस प्रकार से आप report को सेट कर सकते हैं तो यह तो हमारा हुआ रिपोर्ट का फर्स्ट वाला उम्मीद है गाइस आपको यह वीडियो जरू समद में आया होगा वीडियो अगर आपको अच्छी लगती है तो प्लीज वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरू करें और वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद और आगे की वीडियो में हम फिर मिलेंगे किसी और नई जानकारी के सामद तब तक के लिए नमस्कार काई जानकारी के लिए और आपकारी का अच्छी लगती है